विश्व प्रसिद्ध ग्यारवे जोतिर लिंग श्री केदारनाथ धाम में 11,900 फिट पर केदारनाथ वन्य जीव प्रभात के द्वारा विश्व परियावरन दिवस मनाया गया इसी दौरान केदारनाथ धाम में मेरी लाइफ और इंवर्मेंट हेतो व्रक्षा रोपन और हस्ताक्षर अभियान सहीत 500 परियावरन प्रेमी उत्वारा शपत ग्रहन अभियान भी चलाया गया आपको बता दे कि विश्व पर्यावरन दिवस पर केदारनाथ धाम में मोख्या बुजारी शिव शंकर लिंग, डिएफो अभी मन्यू और तिर्थ पुरू हितो द्वारा पर्यावरन संरक्षन हितो ब्रह्म्ह कमल पौधो का रोपन का शुभारम किया गया वहीं इसी दौराण डिएफो अभी मन्यू ने कहा कि विश्व पर्यावरन दिवस की बावन वी वर्श गाठ पर श्रे केदारनाथ धाम परिसर में बावन ब्रह्म्ह कमल के पौधे का रोपन किया गया है और भविश्य में भी बड़े इस्तर पर ब्रह्म्ह कमल के पौधे को के दारनाथ धाम के आसपास रोपित करने का लक्ष है रुद्र प्रयाद से सत्यापाल नेगी की खास रिपूर्ट करेंगे यह सपत लेंगे कि हम अपने से पहले अपने आप को हम पूरों की जेमिजारी ने ले सकते हैं लेकिन खुद से हम आज एक संकल्पित रहें कि हमारे द्वारा किसी भी तरह से प्रकृति को और जहां पर नुक्षान दित्ता भी है उसको हम स्वरक्षत करने का आज विश्व पर्यवरंदिवस के सुभवशर पर केदारनात वंजी प्रभाग के द्वारा 11900 फीट के उचाई पर स्रिथ श्री केदारनात धाम में विश्व पर्यवरंदिवस को धुमधाम से मनाया ग सिगनेचर कैमपेंग और हैस्टेग क्लीन केदार ग्रीन केदार अभियान के तहत व्रिक्षा रोपन जिस कारेकरम किया गया जिसमें केदाना धाम के आसपास के छेतर में बावन ब्रहम कमल पौधोका रोपन किया गया साथ ही जो अन्य जो हमारे केदारनात कादल मार्ग है उस पे विभिन पजातियों के दो हजार पौधोका रोपन किया गया